विच इस दे रियरेस्ट मॉब इन माइनक्राफ तो देखो मैंने तुम्हें पिछली वाले वीडियो में बताया था कि सबसे रेरेस्ट मॉब होता है चार्ज क्रीपर पर मुझे अभी कुछ पता लगाया कि माइनक्राफ में चार्ज क्रीपर का छोड़के एक बहुती रियर म सबस्क्राइब करो माइनक्राफ में अपने आप से पहले तो वह सबसे रेरेस्ट मॉब है और यह चीज़ भी पॉसिबल हो सकती है जब बहुत सारे बीच में कार्ट पंकिन सौन हो जाए और यही चीज़ स्नोग गालम को सबसे रियर बनाती है सो तुम लग सोचो अगर तुम लग रश्टे से जा रहे और तुम्हें कभी भी स्नो गॉलम दिख जाए तो वो सबसे रेरिस मुवमेंट होता है इसलिए यही से सबसे रेरिस बनाता है बाकी जाते जाते सबस्क्राइब भी कर दो